सो कॉल्ड रिसेशन का क्या ऐसा असर पड़ गया कि इन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। Hello everyone, I am Som Prakash and welcome back to JTC India YouTube channel. Guys, in this video I am going to talk about layoff in IT sector. So specially इस वीडियो में मैं इन फॉलोइंग पॉइंट्स पे बात करने वाला हूं। सबसे पहला पॉइंट जो है और सबके लिए सरप्राइजिंग था वो ये है कि current lay off in Meta और फेसबुक एंड ट्विटर, भैया ये क्यों फायर करने लगे, इनके ऊपर सो कॉल्ड रिसेशन का क्या ऐसा असर पड़ गया कि इन्होंने फायरिंग शुरू कर दी। ठीक है, मैं फिर से बोल रहा हूं, लास्ट वीडियो में भी मैंने बोला था और अभी भी बोल रहा हूं कि इनकी फायरिंग रिसेशन से लेना देना इनका नहीं है। तो क्या किस चीज से है वो मैं आगे की इस वीडियो में बात करने वाला हूं। दूसरा जो मैं बात करने वाला हूं, layoff trends in startups and unicorns unicorns in India in 2022, जो पिछला साल रहा इसमें या अभी जो करंटली चल रहा है साल इसमें भी हो सकता है, होगा ही बेसिकली। तो जो ये स्टार्टअप्स हैं ये जब हायर करते हैं तो इतना एग्रेसिवली हायर करते हैं कि कोई कंपनी जनरली इनके बराबर पैकेज दे नहीं पाती है, कोई हायर नहीं कर पाती। अब जब फायर कर रहे हैं तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है लोगों को आखिर कर हुआ क्या। सडनली आज से 6 महीना पहले तो इतना हायर कर रहे थे, सडनली क्यों रास्ता दिखाने लगे लोगों को। तो इसके बारे में भी मैं आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं। नेक्स्ट वन, हायरिंग ट्रेंड्स क्या है, और 2021 में जून की एक रिपोर्ट थी तो उसके बारे में भी तो कुछ हायरिंग ट्रेंड्स में इसकी रिपोर्ट थी तो उसके बारे में भी मैं बात कर रहा हूं। और इसमें बेसिकली NASSCOM का क्या रिपोर्ट है, कैसे है, इसके बारे में भी हम इस वीडियो के बारे में बात करने वाले हैं। ये वीडियो थोड़ा लंबा जरूर जा सकता है लेकिन आपको एंड तक देखना चाहिए अगर सीरियसली आपको कुछ समझना है इसके बारे में, बबल को समझना है कि क्यों, क्या हायरिंग का है, क्या फायरिंग का चल रहा है, क्यों फायरिंग हो रही है, या कुछ कंपनीज में अगर जो फायरिंग चल रहा है तो क्यों हो रहा है। मैंने पिछले वीडियो में इसके बारे में ऑलरेडी बता रखा है, फिर भी इस बार इस वीडियो में भी मैं उन्हीं चीजों को एक एक्सटेंड करके आपको और थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं। तो let's talk about, first हम लोग बात करते हैं इसमें कि मेटा के अंदर, फेसबुक के अंदर और ट्विटर के अंदर ले ऑफ क्या हुआ। ये तो यार बहुत बड़े वर्ल्ड की बहुत बड़ी कंपनीज है, सबका ड्रीम होता है कि हमको फेसबुक में या ट्विटर में जॉब मिल जाए। तो ऐसा क्या हो गया सडनली कि इन लोगों ने लोगों को रास्ता दिखाना शुरू कर दिया कि भैया अब आप लोग जाइए। ऐसा क्या हुआ है ना। एक थोड़ा इंपॉर्टेंट बात समझिए, इधर फेसबुक हो या मेटा हो या ट्विटर, इनका किस इंडस्ट्री से लेना देना है। क्या ये ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से रिलेटेड है, क्या ये टेक्सटाइल से रिलेटेड है, क्या ये एग्रो इंडस्ट्री से रिलेटेड है? कौन सा ऐसा इंडस्ट्री है कि जिसके ऊपर नीचे होने से इनके बिजनेस को असर आएगा?
मेरे अकॉर्डिंग जनरली इन चीजों के होने या ना होने से, इनके ऊपर इफेक्ट आने से या ना आने से इनके ऊपर ज्यादा कोई असर नहीं पड़ता है। तो इनके बिजनेस में या इनके यहां जो हायरिंग चल रही है या जो लोग काम कर रहे हैं उनके ऊपर बहुत ज्यादा कुछ असर नहीं पड़ता है। फिर भी यहां पे ले ऑफ क्यों हुआ? मैं फिर से यही बात बोल रहा था आपसे कि ये रिसेशन से इनका कोई लेना देना नहीं है। तो हुआ क्या है इनके साथ, what has been done with this companies, इन्होंने क्या एक्चुअली में क्या किया? देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी कोई आप काम कर रहे हो और उसमें सडनली आपने जो सोच रखा है उस सोच के अकॉर्डिंग कुछ ना चल रहा हो, आपका बिजनेस मॉडल फेल हो रहा है, तो डेफिनेटली आपको लोगों को निकालना पड़ेगा। और हर कंपनी टीसीएस या टाटा से रिलेटेड नहीं हो सकती कि नहीं कुछ भी हो जाए हम लोगों को निकालेंगे नहीं जल्दी। तो और स्पेशली यूएस में अगर हम बात करें तो वहां पे हायरिंग एंड फायरिंग का ट्रेंड है, उनके लिए ये कोई बहुत नई बात नहीं है। वहां के जो स्टार्टअप्स हैं बहुत क्रिटिकल स्टार्टअप्स होते हैं, अगर वो सक्सेस हुआ तो डेफिनेटली उसमें हायरिंग होगी, नहीं तो फिर फायरिंग होना ही है। तो जो लोग ज्वाइन कर रहे हैं उनको भी ये चीजें पता है कि क्या एक्चुअली में हो रहा है या इनका नेचर ऑफ बिजनेस क्या है। तो जब तक ठीक चल रहा है तब तक तो चल रहा है, नहीं तो जैसे कुछ गड़बड़ हुआ मतलब उसके कॉन्सिक्वेंसेस आपको फेस करने पड़ेंगे। लेकिन इनके रिपोर्ट्स को फेसबुक या मेटा या ट्विटर के रिपोर्ट्स को हम इन जनरल बाकी के कंपनीज को रिलेट करके नहीं देख सकते, बाकी के कंपनीज को इनसे रिलेट करके हम नहीं देख सकते। जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें एक, तो 2022 में फेसबुक ने एक बहुत बड़ा ले ऑफ किया, या हो सकता है इस 2023 में भी ये ले ऑफ और कर सकते हैं। और जब से सिंस it's Inception, मतलब जब से ये मतलब एक बनी है ये कंपनी, तब से अब तक का सबसे बड़ा इनका ये ले ऑफ है, सबसे बड़ा ले ऑफ इन्होंने इस समय किया है। तो क्या हुआ इनका, मतलब क्या चल रहा था एक्चुअली में? देखिए, एक बात आपको सबको समझ में आया कि कुछ टाइम पहले फेसबुक ने क्या स्टार्ट किया, वर्चुअल रियलिटी, मेटावर्स समथिंग, इन्होंने कुछ ऐसा बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, कुछ डिफरेंट करने का प्रोजेक्ट स्टार्ट किया, जिसको कि इन्हें लगा कि नहीं हम आने वाले टाइम में दुनिया को चेंज कर देंगे, या जो सोशल मीडिया का एक कंप्लीटली मतलब ट्रांसफॉर्म कर देंगे, जो कि इन्होंने क्या किया कि उस मेटा वाले प्रोजेक्ट में, वर्चुअल रियलिटी वाले प्रोजेक्ट में खूब सारा पैसा लगाना शुरू किया, जो कि 2021 से इन्होंने शुरू किया।
और इनका स्पेशली जो डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, आप देखो ओवर ये 10 बिलियन का लॉस में चल रहा था। अब आपको पता भी होगा, आप इसको गूगल भी कर सकते हैं कि फेसबुक के वैल्यूएशन में कितना बड़ा ड्रास्टिक डिप देखने को मिला कि क्यों ये हुआ। तो आप ऐसे समझो, आप हुए, हम हुए, या मेजरली बहुत सारे और लोगों को देखिए जो एक रेगुलर बेसिस पे अपने पर्सनल लाइफस्टाइल को लेके फेसबुक पे अपडेटेड रहते थे, आज की डेट में देखिए वो लोग फेसबुक को छोड़ चुके हैं, उस प्लेटफॉर्म को छोड़ चुके हैं। तो डेफिनेटली यहां पे मेरा जो कहने का मतलब था कि इनका बिजनेस मॉडल शायद यहां पे फेल हो रहा है और इन्होंने एक जो नया बिजनेस मॉडल क्रिएट करने को सोचा, which was the virtual reality, जहां पे कि इनको लगा कि नहीं हम सब कुछ एकदम बदल के रख देंगे, बाकी चीजें कर देंगे। बट हुआ क्या कि वहां पे सॉफ्टवेयर प्लस हार्डवेयर दोनों की रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा डिपेंडेंट हो गई और उसको मार्केट ने उसी हिसाब से एक्सेप्ट नहीं किया, और सिंस एक्सेप्ट नहीं किया तो इनको बहुत बड़ा लॉस होने लगा। स्पेशली इसकी वजह से इन्होंने क्या किया कि ले ऑफ करना शुरू किया, और जो इन्होंने प्रिडिक्ट किया, जिस तरह का ग्रोथ प्रिडिक्ट किया, वो हुआ नहीं, एकदम नहीं हुआ। जबरदस्त तरीके से इनके प्लेटफॉर्म को लोग छोड़ के जाने लगे, राइट। वैल्यूएशन में काफी गिरावट आ गई, जिसकी वजह से बिजनेस इनको लग रहा है कि नहीं अब आगे हो सकता है कि मेटा का जो इनका कॉन्सेप्ट है, हो सकता है आने वाले साल में, साल दो साल बाद काफी बूम करे, लेकिन अभी तो नहीं दिख रहा है सिंस करते हुए। तो इन लोगों ने उसकी वजह से ले ऑफ किया, इनका बिजनेस नहीं चला। ऐसा नहीं है कि उस बिजनेस का डिमांड नहीं था या बाकी चीज नहीं था, उसको शायद ये लोगों को समझा नहीं पा रहे हैं, या लोग अभी जो पीपल ऑफ इंडिया है जो शायद रेडी नहीं है, या पीपल ऑफ वर्ल्ड जो है वो रेडी नहीं है इनके इस चेंजेस को एक्सेप्ट करने के लिए, जिसकी वजह से इन्होंने जबरदस्त तरीके से फायरिंग किया। क्या हो सकता है और आगे करेंगे। इवन इनका मानना यह है, फेसबुक का मानना यह भी है कि 2023 में भी हमारा जो स्लो डाउन ही एक्सपेक्टेड है, कोई एज सच बहुत ग्रोथ इसके अंदर दिख नहीं रहा है। तो अब आप समझे, इसका Russia Ukraine war, economy slow down या बाकी चीजों का असर इस फेसबुक पे ज्यादा नहीं था। इनका बिजनेस मॉडल ही धीरे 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 फेल होता जा रहा है, जिसकी वजह से इनकी फायरिंग हुई। अब बात करते हैं ट्विटर के बारे में। ये ट्विटर के बारे में आप सबको भी पता था कि इलॉन मस्क जब आए इस सीन में ट्विटर को लेने के चक्कर में, तो कितना ऊपर नीचे हुआ। क्या वो करना चाहते हैं, शायद उनको तो नहीं कहा जा सकता कि उनको नहीं पता है, उनको पता है, लेकिन रेस्ट ऑफ the world को ये चीज समझ में नहीं आ रही कि भाई ये करना क्या चाहता है। कभी निकालता है लोगों को, कभी बुलाता है कि फिर से वापस आ जाओ। तो इसको आप इंडस्ट्री से रिलेट करके तो प्लीज मत देखिए। ये इनका एक पॉलिसी मेकिंग है, ये एक इनका इंटरनल मैनेजमेंट डिसीजन है कि हमको करना क्या है, कि लोगों को हायर करना है नहीं करना है, ट्विटर का बेसिक वर्किंग मॉडल क्या होगा, ब्लू टिक के लिए पैसे लेने हैं नहीं लेने हैं, क्या एक्चुअली करना है, ये शायद अभी उसमें क्लियर नहीं है, और जिसकी वजह से इन्होंने फायरिंग किया। अब वो हायरिंग करेंगे नहीं करेंगे, या हो सकता है ट्विटर को एकदम बदल के रख दें, गॉड नोज कि क्या करेंगे। लेकिन इनके ऊपर क्या रिसेशन का ऐसा असर आ गया, कहां से इन चीजों में रिसेशन आ गई है ना। मैं नहीं बोलता कि यहाँ के जो एम्प्लॉइज थे वो टेक्निकली कॉम्पिटेंट थे या नहीं थे, मैं उसकी बात नहीं, टेक्निकली कॉम्पिटेंट थे, फिर भी इन्होंने हायर किया क्योंकि ये अपने बिजनेस के बारे में श्योर नहीं है कि इनको करना है क्या, क्यों करना है और किस तरह से करना है। और करना भी हो सकता है कुछ नया मॉडल लेके आए, जिसकी वजह से जब इसमें कर। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आप ऐसे समझिए कि डेली इनका लॉस कितना था, $4 मिलियन का था लॉस, और जिसको कि इन लोगों ने इन्होंने कम करने का सबसे पहला काम किया। और हर डे कुछ ना कुछ इनका ट्विटर पे देखिए कुछ नए नए ट्वीट्स आते हैं, कुछ पोल आते हैं, क्या हमको सीईओ बने रहना चाहिए नहीं बने रहना चाहिए, different thing. So let's not talk about the Twitter. और मैं आपको भी बोलूंगा कि इनको स्पेशली मेटा एंड ट्विटर के जो ले ऑफ हुए हैं, इसको लेके आप इंडस्ट्री को जनरलाइज मत करिए, इंडस्ट्री को आप एक एम मत बनाइए कि नहीं पूरे इंडस्ट्री में स्लो डाउन आ गया है या हायरिंग नहीं हो रही है या बाकी चीजें। स्पेशली जो दिसंबर एंड जनवरी का मंथ होता है अक्रॉस indian it sector या अक्रॉस वर्ल्ड के IT sector में हायरिंग थोड़ा स्लो रहता है, लेकिन आप देखिए फिर से ये हायरिंग अपना आप पकड़ने लगा, तेजी आने लगी, लोगों को अगेन कॉल्स आने लगे, इंटरव्यूज देने लगे। तो ऐसे आप इसको आपको समझना चाहिए मेरे according, right. So I hope कि मैंने इन पॉइंट्स को ट्विटर एंड फेसबुक की चीजों को थोड़ा और क्लियर किया और अच्छे से किया। अब एक सबसे और एक मजेदार बात है यहाँ पे, मजेदार बात है कि हमको आप लॉकडाउन या फिर कोरोना के बाद आप देखेंगे हर 10 दिन में कोई ना कोई यूनिकॉर्न्स, कोई ना कोई कंपनी, कोई ना कोई स्टार्टअप अपना आईपीओ लेके आ रहा था, लिस्टिंग हो रहा था, स्टॉक में इनकी लिस्टिंग हो रही थी। और स्टॉक में लिस्टिंग होने के बाद इनकी क्या हालत हो रही थी आप शायद देख रहे थे, क्या हालत हो रही थी आप ये देख रहे थे, क्या जबरदस्त तरीके से ये पिट रहे थे स्टॉक पे। आप चाहे जिसका भी देख लो, आप पेटीएम का देख लो, जोमेटो का देख लो, नायका का देख लो, किसी का भी आप आईपीओ देख लीजिए और उनका आज की डेट में क्या हालत हुआ है। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये स्टार्टअप का जो बबल है, आईपीओ में आते ही ये क्या हो रहा है, बबल फट रहा है। आप बात समझ रहे हैं? इसका बिजनेस मॉडल जो ये हर बात में रिवॉल्यूशन रिवॉल्यूशन बोल के चीजों को लाते हैं, जो कि एक्चुअल में जब बिजनेस जो दिखता है, जब आदमी जो इन्वेस्टर होता है, जब पैसा इसमें लगाता है आईपीओ में, तो इनको समझ में आता है कि ये कंपनी क्या करेगी या क्या नहीं करेगी, राइट। तो इनको भी मैं बोलूंगा कि आप मार्केट को जनरलाइज मत करिए इनके बेसिस पे। इनके डिसीजंस या बिजनेस चॉइसेस ऐसे इस तरह से रहे हैं जिसमें कि ये अपने खर्चे को सरवाइव नहीं कर पा रहे हैं अपने भी। तो ये बिजनेस मॉडल का फेलियर है, ना कि डिमांड ही नहीं है उस चीज की, ना कि डिमांड है तभी तो ये चल रहे हैं, तभी तो ये यहां तक पहुंच पाए हैं। लेकिन अब उस डिमांड में जिस कॉस्ट में ये बात करें, जिसका इन्होंने अपना कंपटीशन जो बना रखा है, उस कंपटीशन को अब ये खुद सरवाइव नहीं कर पा रहे हैं। एक छोटी सी रिपोर्ट है यहाँ पे जो आप सबको समझ में आएगा और आप देखेंगे तो आपको क्लियरली भी होगा। जैसे हम अगर बात करें कि 52 इंडियन स्टार्टअप कंपनीज ने लेड ऑफ किया है कितने, 17,989 एम्प्लॉइज को इन्होंने ले ऑफ किया है, 52 इंडियन स्टार्टअप्स ने। अब स्टार्टअप के केस में क्या है कि इनिशियली इनको अपना काम करवाना है तो किसी भी तरह से कितना भी पैसा देके एम्प्लॉय ले आती है, वेयरएज इनको तुरंत समझ में आने लगता है, साल दो साल के अंदर इनको क्लियर होने लगता है कि नहीं यार ये मेरा बिजनेस नहीं चल रहा है, या कोई नया स्टार्टअप आ गया, कुछ नए तरीके का कॉन्सेप्ट आ गया, फेल होने लगता है। तो जो लोग इस कंपनीज में ज्वाइन करते हैं उनको भी ये पता है कि यहां का स्थिति कब क्या चेंज होगा, हमको उसके ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ेगा, क्योंकि आपको वो कंपनी उसी चीज के लिए, उसी अनश्योरिटी के लिए पैसे भी आपको दे रही है। और नेक्स्ट आप देखिए जैसे कि मेजर ले ऑफ इंडिया के अंदर, मेजर ले ऑफ इंडिया के अंदर, मैं मेजॉरिटी, मैं सभी की नहीं बात कर रहा हूं, मैं मेजॉरिटी की बात कर रहा हूं, वो किसमें हुआ है? यूनिकॉर्न्स में हुए हैं एंड सुनिकॉर्न्स में हुए हैं। सुनिकॉर्न्स का मतलब, यूनिकॉर्न्स आपको पता है, सुनिकॉर्न्स का मतलब ये होता है कि the company which are going to be soon a soonicorn, मतलब वो about to become the unicorn है, उसको हम लोग सुनिकॉर्न्स बोल रहे हैं, राइट। तो इनके यहां पे भी मेजर ले ऑफ हो रहे हैं। अब इस ले ऑफ में एक बात और इंपॉर्टेंट है जो आपको समझनी है, वो क्या है इंपॉर्टेंट बात, थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा। 90% lay off, 90% lay off which is 15,424। ये सभी जो मैं बात कर रहा हूं एक ऑथेंटिक रिपोर्ट के बेसिस पे मैं बात कर रहा हूं, ठीक है। तो 15,424 lay off were from edtech companies. Edtech में बाईजू भाई साहब क्या कर रहे थे ये आप सबको पता है। व्हाइट हैट जूनियर में क्या हो रहा था आपको ये अच्छे से पता है। ऐसे और भी बहुत सारी कंपनीज के अंदर क्या हो रहा था ये पता है। लेकिन इन कंपनीज में भी ध्यान रखिएगा, ज्यादातर जो ले ऑफ, जो फायरिंग हुआ है वो सर्विस से हुआ है, मार्केटिंग से हुआ है, टेक से इतना ज्यादा फायरिंग नहीं हुआ है। टेक में एज it is चीजें बनी हुई हैं। टेक मतलब जो डेवलपमेंट, जो IT sector की चीजें थी वो उतना ज्यादा इफेक्ट नहीं हुआ इनके यहां भी, लेकिन जो मार्केटिंग या बाकी चीजें थी वहां पे ज्यादा इफेक्ट हुआ है। इस बात को आप समझिए। तो आप इन जनरल ले ऑफ को ले रहे हैं, तो मैं स्पेशली IT sector की हमेशा बात कर रहा हूं, या प्रीवियस वीडियोस में भी मैं IT sector की बात, तो ये चीजें साउंड ज्यादा क्रिएट कर रही हैं कि नहीं ले ऑफ हो रहा है, ले ऑफ हो रहा है, क्यों हो रहा है, क्या हो रहा है, इस बात को भी आपको समझना होगा। किसी भी एडटेक कंपनी में जो लड़का 4 लाख रुपए, 5 लाख रुपए का पैकेज नहीं डिजर्व करता है, उसको 15 लाख का पैकेज दिया जा रहा है, और वो 15 लाख के पैकेज को आप सैलरी एनेक्सर को देखेंगे, पैकेज एनेक्सर को देखेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली में क्यों इतना दिया जा रहा है। उसमें बहुत सारे इंसेंटिव्स हैं, बहुत सारे परफॉर्मेंस बोनस हैं। इस चीज को इनिशियली लोग नहीं समझते हैं, और जब उनको ये नहीं मिलता है, उनको प्रेशर आता है या फिर टारगेट्स अचीव नहीं हो रहे हैं, तो डेफिनेटली एक ये प्रॉब्लम। और स्टार्टअप्स जब आप लोगों ने ज्वाइन किया तो स्टार्टअप्स का बेसिकली कल्चर यही है, क्योंकि इनके सभी प्रोजेक्ट्स काफी क्रिटिकल होते हैं, चलेंगे नहीं चलेंगे ये डिपेंड करेगा आने वाले समय में। तो जो लोग वहां पे ज्वाइन कर रहे हैं, आप उसको उस हिसाब से आपको समझना भी चाहिए, ठीक है, एंड then उसके अकॉर्डिंगली आपको अपने स्टेप लेने चाहिए, ज्वाइन करने चाहिए या नहीं करने चाहिए। तो इस बात को, जो बातें मैं कह रहा हूं, इसको आप अच्छे से समझिएगा। अब जैसे देखते हैं, जैसे जो ये मैंने आपको डेटा दिया, तो इस डेटा के बेसिस पे कुछ चीजें देखिए कि जो मेजर layoffs हैं वो किस किस कंपनी से हुई। अब आप इन कंपनीज के बारे में रिसर्च कर सकते हैं कि इनका क्या नेचर रहा, कैसे चाहा। जैसे सबसे पहला आप देख सकते हैं बाईजू भैया हैं, इन्होंने बहुत सारा ले ऑफ किया। क्यों किया ले ऑफ किए? बट फुटबॉल टीम को स्पॉन्सर भी दिए, ये काफी न्यूज में रहा। क्यों किए, क्या किए, उनका मेजर डिसीजन है। लेकिन आप सबको भी पता है कि इनका बिजनेस मॉडल धीरे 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 ये भी बबल फूट रहा है और लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं भाई। अच्छा, इसी एडटेक कंपनीज में जो ग्राउंड पे रह के तरीके का काम कर रहे हैं वो ग्रो भी कर रहे हैं। दूसरा चार्ज भी देख लीजिए, कार्ड 24 देखिए, लीड देख लीजिए, ओला देख लीजिए, मैशो देख लीजिए, एमपीएल देख लीजिए। इनोवेसर एक प्योरली IT company थी और IT company है जिसने पिछले में भी फायर किया और अभी इकोनॉमिक टाइम्स के हिसाब से अभी फिर से ये फायरिंग शायद करने वाले हैं in the month of you can say January, क्योंकि इनका जो हेल्थ केयर का प्रोडक्ट है यूएस में शायद वो कुछ बहुत अच्छा नहीं कर रहा है, प्रोडक्ट नहीं अच्छा कर रहा है। कोई ना कोई प्रोडक्ट लोग यूज कर रहे हैं बट वो प्रोडक्ट यूज नहीं हो रहा है, इसका ये मतलब नहीं है कि मार्केट स्लो डाउन की तरफ जा रहा है। ये बात मेरा आप थोड़ा ध्यान से समझिए। और आपके क्या थॉट्स हैं आप डेफिनेटली मतलब कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर से जरूर हमें बताइए।
वेदांतु, जोमेटो और इन सारी चीजों से अनअकैडमी आने के आपको पता है कि लास्ट 1.5 ईयर 2 इयर्स के बीच में अनअकैडमी ने क्या क्या एक्विजिशन किए। लोगों को भी नहीं समझ में आता था कि आखिर ये इतने पैसे दे क्यों रहा है, किस लिए ये एक्विजिशन कर रहा है। इसको जहां पे भी डर लगता था कि ये हमारा एक थ्रेट हो सकता है, ये हमारे बराबर आ सकता है, चलो पैसा ले लो, खरीद लो, आ जाओ। अब क्या परफॉर्म होगा क्या नहीं होगा, again it is a different thing. तो ये एक इनका बेसिकली चीजें रहा है। अब अगर ग्लोबल की हम बात कर रहे हैं, ग्लोबल में 1,35,000 एम्प्लॉय ग्लोबली इंपैक्ट हुए हैं ले ऑफ वगैरह से। लेकिन ये फिर से मैं बोल रहा हूं, बार बार मैं बोल रहा हूं, ये ले ऑफ रिसेशन का नहीं है। कहीं पे गलत हायरिंग प्रोसेस है, कहीं पे इन्होंने ओवर हायरिंग कर लिया है। अभी जैसे कि आपको SAP में एक ऐसा रिपोर्ट आया कि इन्होंने ज्यादा हायरिंग कर ली है पिछले, जब इनका टाइम अच्छा था, in good times they have hired over number of employee, more number of employees, जिसको कि अब ये फायर करने वाले हैं। मतलब टोटल अपने वर्क स्ट्रेंथ का 10% ये क्या कर रहे हैं, रिमूव करने वाले हैं। तो देखिए वो डिसीजंस आपको कहीं ना कहीं इंपैक्ट हुआ, और ये इसलिए हुआ क्योंकि during Covid, work from home में, बाकी चीजों में किसी को ये शायद समझ में नहीं आ रहा था, जो प्रेडिक्शन था वो शायद गलत हो रहा है, जैसा ये सोच रहे थे वैसे चीजें चल नहीं रही हैं, इन्होंने अपने खर्चे बहुत बढ़ा लिए, तो इसको इनको कम करना, और कोई भी काम कंपनी ये करती है। लेकिन बार बार मैं इस चीज को बोल रहा हूं कि जितने भी लोग कहीं से इनको जॉब से निकाला जा रहा है, एट the same time इनके पास within that particular notice period itself इनके पास बहुत सारे और ऑफर लेटर्स रह रहे हैं। अगर ये ऑफर लेटर रह रहे हैं, इसका मतलब कि जॉब है मार्केट में, पर्टिकुलर कंपनी अच्छा नहीं कर रही है, और वो अच्छा इसलिए नहीं कर रही है because of उनका कॉस्ट बहुत ज्यादा लग रहा है। आप देखो ना, बहुत सारे केस में आप ऐसे लाइक जो फूड डिलीवरी या ग्रोसरी डिलीवरी के बहुत सारे ऐप हैं, अगर ये कस्टमर से, मतलब सपोज करिए कस्टमर ने 50 रुपीज का ऑर्डर किया, तो एक ऑर्डर को पहुंचाने में कस्टमर के पास में एवरेज इनका 63 से 70 रुपीज का कॉस्ट आ रहा है एक कस्टमर को, है ना। मतलब जो इनके प्लेटफॉर्म से कुछ ऑर्डर कर रहा है, इनको उसको ये 70 रुपीज ऐसे एक तरह से दे दे रहे हैं आपको, राइट। तो वो बिजनेस कहीं ना कहीं कभी ना कभी ये चीजें गड़बड़ होगी, और जिसकी वजह से उनके एम्प्लॉय पे इनका असर तो पड़ेगा। इसको मैं फिर से आपसे बोलूंगा कि इन layoffs को आप इसको रिसेशन से मत जोड़ के देखिए। नेक्स्ट बात करते हैं इस पर। अब हायरिंग ट्रेंड्स और मेजर रिपोर्ट्स क्या हैं, इसमें 2021 से जो मेजरली ये चीजें शुरू हुई तो वहां से क्या चल रहा है। अब थोड़ा सा इस चीज को भी ध्यान से आप समझिएगा, देखिएगा कि क्या मैं बातें कर रहा हूं इसमें। ध्यान से देखिए, जैसे कि 2021 में NASSCOM ने मतलब ये बताया कि ठीक है IT sector despite of Covid and all, IT sector में हायरिंग रहेगा, वो रहा, जबरदस्त तरीके से IT sector में हायरिंग हुई, जो कि इस बीच में पास्ट 6 मंथ्स के अंदर जब से रसिया यूक्रेन वॉर कुछ कुछ हुआ उस समय से कुछ कुछ फायरिंग इन्होंने शुरू किया, इनको रियलाइज होने लगा जब सब चीजें न्यू नॉर्मल होने लगा, मतलब ओल्ड नॉर्मल जो था कोरोना से पहले वाला वो फिर से नॉर्मलसी की तरफ बढ़ने लगी चीजें, तो इन्होंने ठीक है इनको रियलाइज हुआ कि हमारे खर्चे हो गए, इसको खर्चे को कम कर रहे हैं, अपनी स्ट्रेटेजीज को ये चेंज कर रहे हैं एंड then ये फिर आगे बढ़ रहे हैं। Hiring as well as firing दोनों साथ में चल रही है, हायरिंग भी चल रहा है जिसमें कि बड़े वाले पैकेज को ये लोग हटा रहे हैं और थोड़े से कम पैकेज के लोगों को ये हायर कर रहे हैं और मतलब ऐसा ये काम कर रहे हैं। इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं एकदम हायरिंग एकदम बंद हो चुकी है, करेक्ट ना। अब एक बात और समझिए, according to NASSCOM report IT sector में अभी और जॉब बढ़ने वाला है, बहुत सारे न्यू जॉब्स भी आने वाले हैं और आएगा 2023 में काफी अच्छा हायरिंग होगा इनके अकॉर्डिंग, ठीक है। और दूसरी बात, आप इस चीज को अब एक इंपॉर्टेंट बात समझिए कि 2025 में 2025 तक इंडियन IT sector का रेवेन्यू टारगेट क्या है, तो उसकी तरफ ये बढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं है कि उससे ये पीछे जा रहे हैं। तो रेवेन्यू टारगेट इन्होंने क्या एज्यूम किया था, USD 300 to 350 billion dollar का रेवेन्यू जनरेट करने की ये बात कर रहे थे, जो कि ये करने जा रहे हैं या कर रहे हैं, और NASSCOM को ये रिपोर्ट कर रहा है, जो कि इनका जून 2021 का ये रिपोर्ट है and which is perfectly okay, perfectly working out, और इसमें एज सच कोई प्रॉब्लम समझ में नहीं आता है। अब नेक्स्ट हम इसमें फिर से एक और जो लास्ट में इसका एक पॉइंट है कि कंक्लूड करते हैं इस टॉपिक को जो जो मैंने आपसे बात की। देखिए, ड्यू टू कोरोना, कोविड, अलग अलग इंडस्ट्रीज में other than IT slow down हुआ, नो डाउट, बट IT में उतना ही सिग्निफिकेंटली चीजें बढ़ी, एडटेक्स में लोगों का जॉब बढ़ा, काफी कुछ हुआ, राइट। इसमें कोई बहुत ज्यादा वो नहीं हुआ और बहुत ज्यादा हायरिंग हुई, राइट। It is specially आप एडटेक, कंज्यूमर सर्विसेज और बाकी की चीजों की अगर हम बात करें तो, ठीक है। इन सब के बावजूद, कोरोना बाकी चीजों के बावजूद, वर्क फ्रॉम होम, कोविड और सब कुछ के बावजूद डिजिटाइजेशन ज्यादा हुआ और जिसकी वजह से हायरिंग भी खूब बढ़ी, IT companies ने खूब सारा हायरिंग किया।
और दूसरा चीज की IT sector का जो इनका विजन है, मतलब उसमें भी ये चीजों को एड्रेसेस को इश्यूज को एड्रेस करते हुए अपना मतलब अनलिमिटेड इनका ग्रोथ है और आगे की चीजों को ये बहुत अच्छे से अपना प्रेडिक्ट कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, जिससे कि आपके जॉब पे स्पेशली या जो नए लोग जो जॉब सर्च करने की कोशिश कर रहे हैं उसमें बहुत बड़ा कोई मेजर डिफिकल्टी या मेजर प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है। इस बीच में अगर आप इन जॉब कर रहे हैं कहीं या जॉब सर्च कर रहे हैं इस रिसेशन में, या जो सो कॉल्ड रिसेशन है जहां पे फायरिंग हो रही है, कुछ कंपनी अपने आप को करेक्ट कर रहे हैं, इसमें सिंपल सी बात यह है कि आपको अपने आप को अपडेटेड रखना है। और आप अगर उतना कर रहे हैं तो अगर एक जॉब आपकी कहीं से जा रही है, किसी स्टार्टअप में है, कहीं कुछ है, कुछ यूनिकॉर्न में है, सुनिकॉर्न्स में, कहीं पे भी है, वहां से अगर आपकी जॉब जा रही है तो आपके पास एट the same time बहुत सारे ऑफर लेटर्स हैं या मिलेंगे, बशर्ते आप टेक्निकली अपने आप को अपडेटेड रखिए। So this is what all about this video और करंट टॉपिक। आपका जो भी थॉट है, जो भी आप सोच रहे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। Till then, bye bye, see you in the next video. Thank you.